नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रैंड धर्मासरमार्ग पीली सर्सों का महाँचमत कारिक परियोग लेकिन उसके पहले है एक खास बात हमने अपना नया वेबसाइट लाँच किया है आप उस पर आ सकते हैं बहुत साई जानकारिया मिलेगी आपके रासी से संबंदित पूझापाट से संबंदित वास्तू अंक जोतिस तमाम जानकारी के लिए गूगल सर्च कीजिए आज हम बात करने वाले हैं पीली सर्सों का सर्सों तो आपके घर में होगा सर्सों दो तरका होता है एक होता है बलेक और लाल पन लिया हुआ और दूसरा होता है पीली कलर का तो आज जो हम सर्सों का प्रियोग बताएंगे वो पीले रंग बाले सर्सों से ही आपको करना है धर्म सास्त्रों में माना गया है कि घर में अगर सुगंधित वातावरन आप रखें तो ये सबसे ज़्यादा सुभ और पवित्र माना जाता है निगेटिव एनर्जी को दूर करने वाला माना जाता है लेकिन घर में इस्ट देप को परसंद करने के लिए आप धूप दीप तो जलाते होंगे हर कोई अपने अपने धर्म के अनुसार ये जलाता ही जलाता है अब धर्मसास के अनुसार घर का वातावरन सुख्छ और पवित्र सुगंधित रहना बहुत आवस्यक है तो ऐसे में आज हम आपको एक छोटा सा प्रयोग वताएंगे देखिए अधिकतर आदमी जो लोग हैं साम में जब आप दियाबाती करते हैं तब या तो कपूर जलाते हैं या फिर सर्सों के तेल के दिया में लॉंग जलाते हैं लेकिन आज जो हम आपको प्रयोग वताएं या अगर जीवन पे हावी हो जाए हावी, गर के लोगों पर हावी हो जाए, तो जीवन नरक बन जाता है धन की कमी परिशाण करती है हमेशा ही जीवन में कुछ न कुछ ऐसी चीजhardtות होती हैं जो आपको तोड सी देती है तो ऐसे में पीले सरसों का सिंपल सा परियोग जो आपके जीवन के हर परिसानी को दूर करेगा देखिए पीला सरसों जो है तांतरी क्रियाओं में भी यूज होता है और मा बगला मुखी की पूजा में भी पीले सरसों का यूज होता है अब आप सोचेंगे मां बगला मुखी कौन है ये सत्रूओं को समाप्त करने वाली देवी है और इनकी अराधना बिसेश तोर पर सत्रूओं से परिशानी होने पर की जाती है अगर नियमित रूप से उनकी आप अरादना करते हैं, मा बगला मुखी का नाम भी लेकर परणाम कर लेते हैं, तो सत्रू बिलोधी चाहकर भी आपका कुछ बिगार नहीं सकते एक सिंपल सा परियोग करें, पीले कपड़े ले लें, उसमें थोड़ा सा पीला सरसों लेकर बांद लें, लाल धागे, मौली धागा के सहारे, अब मा बगला मुखी को अरपित कर दें, आपके समस्त इक्छाएं हाथो हाथ पुड़ी हो जाएगी, ये पीला सरसों बहुत चम में कोई परिसानी न रहे, और समस्त आपकी इक्छाएं पूरी हो जाएगी, अब हम एक छोटा सा परियोग बताएंगे, कई बार क्या होता है न, जीवन में परिसानी बहुत बढ़ जाती है, तब एक नियम बना लें, जब साम में आप दिया बाती करते हैं, चाहे आप कप पूर के सहारे या आप दिया जो जलाएंगे सर्सों के तेल का उसमें, अब इसी से पूरे घर में दीपक दिखाईए, यकीन मानिए, निगेटिव उर्जा सांथ हो जाएगी, क्योंकि जब सर्सों जलता है, तब आत्माएं सांथ हो जाती है, अब माल लेते हैं, आपके घर हैं, तब एक सिंपल सा प्रियुक करें, एक बरतल ले लें, इसको अपने घर में चूले पर चढ़ा दें, अब इस बरतन को गर्म होने दें, इसमें एक टुकरा फिट करी, और थोड़ा सा पीली सर्सों डाल दें, जब सर्सों चटकने लगे, तब इसका धुआ को घर में फ अब इस कागज को लेकर, जिसको भी नजर लगा है, उसके उपर से तीन बार या साथ बार उल्टा वार ले, घर से बाहर फेक दें, जो भी वेक्ती पीडित है, उसकी पीडाओं में जल्दी ही वो सांथ हो जाएंगे, यानि उनकी पीडाओं समाप्त हो जाएंगी, नजर तो स्तांत्री क्रियाओं से मुक्ती मिल जाएगी, तो ये प्रियोग बहुत सिंपल है, पीली सरसों का प्रियोग बहुत तरीके से किये जाते हैं, कई बार क्या होता है, राहू जीवन में बहुत परिसान करता है, और जब राहू परिसान करेगा ना, तो जीवन में आकस्म समस्याएं आती हैं और जीवन में जैसे लगेगा सब कुछ खो रहा है क्या करेंगे बहुत सिंपल प्रियोग है जब राहु परेसान करें तब राहु के नच्छतर में ही प्रियोग करेंगे अब राहु का नच्छतर कौन सा है पूर्वा भाद्रप्रद स्वाती और अद्रा ये तीन नच्छतर राहु के हैं जब ये नच्छतर आएं चाहे वो किसी भी दिन आए उस दिन ये प्रियोग करना है थोड़ा सा पीला सरसो अपने हाथ में लेकर अपने उपर से साथ वार वार ले अब वार कर इसको कहीं भी बहते वे नदी में प्रवाहित कर दें जो पा पीजे रख दें ऐसा करने की समय कोई रोके नहीं देखे नहीं टोके नहीं इस बात का ध्यान रखिएगा आप यकीन मानिए राहु समस्या कभी नहीं देगा जो जीवन में आकस्मी समस्याय बाधाय हैं वो समाप्त हो जाएंगी एक सिंपल सा प्रियोग ये भी होता है कभी कभी क्या होता है आप कभी कभी घर में कोई सुमंगल कारे करते हैं अचानक से बाधाय आजाती है या लंबे समय से आपके घर में कोई सुमंगल कारे हो ही नहीं रहे लंबे समय से आपके घर में संतान की प्राप्ती नहीं हुई है किसी का साधी ब्यार नहीं हुआ है आप चाहकर भी पुजा पाठ नहीं कर पा पा रहे हैं इसका मतलब है घर में दोस है तब क्या करेंगे तब एक छोटा सा काम करें एक लाल रंग का कपड़ा ले ले छोटा सा लीजिए रुमाल के इतना वड़ा भी चलेगा अब इसमें पीली सरसो रखें अब हनुमान जी के पैर का सिंदूर इसमें हलका सा लगा लें जो आपने पीला सरसो रखा है उसी में अब इस लाल कपड़े का आप मॉली धागा के सहारे पोटली बना ले और लाकर अपने घर के पुजास्थान पे रख दें घर के सभीत कश्ट दोस बाध संतान प्रापती भी होगी खर में पुझा पाठ भी होग आप दूर बहुत है तो आज हम आपके साथ बहुत simple simple परियोग कर रहे हैं यह चीजे आपके जीवन में बहुत माइने रखेगी अगर आप यह छोटा छोटा परियोग कर लेते हैं तो अगर जीवन में ज़्यादा परिशानी हो तब किसी भी सनीवार के दिन सुवा सुवा स्नान बेगर करके अपने पूजा घर में बैठ जाईएगा और थोड़ा सा पीला सरसों एक दीपक जला कर उसमें डाल दें अगर छोटे बच्चे को नजर लग गई हो तो अपने हाथ में थोड़ा सा पीला सरसों लेकर उसके सर से वार कर आग में जला दें नजर उतर जाएगी हो तब एक छोटा सा काम करें नियमीत रूप से जब आप दिया बाती करते हैं सामकिस में अपने घर में दूब दीप दिखाते हैं उस समय आप दीपक में एक चुटकी या फिर दो चार दाने के पीली सरसों के डाल कर और फूर फिर आप पूरे घर में दिखाएगा इसे क् आप चाहें तो सरसों के साथ थोड़ा सा नमक जरासा एक चुटकी और इसके साथ ही तीन साबूत सुखी वी लाल मिर्च भील ले सकते हैं और इसको आप कहीं भी बालकनी में छट पे कहीं भी आउट मतलब घर से बाहर निकल गए या अपनी कीचन में करेंगे तो आप विवस्था कर ले नहीं तो मिर्ची का गंद अंदर आजाएगा तो आपको इसको जला लेना है आप देखिएगा बच्चे को दुवारा नजर नहीं लगेगी साथ ही अगर आपके घर के आसपास माकाली का मंदिर है तो वहां से थोड़ा सा सरसों लेकर जाएए और वहां जो पुजारी होते हैं उनसे कहिएगा उस सरसों पढ़के देदें और फिर इस सरसों को आपके घर में छोटे बच्चे हैं बड़े बैकती हैं आपको लगता है बार बार किसी का टोक लग जाता है नजर बद्वा लग जाती हाई लग जाता है तो ऐसे में थोड़ा सा इसको आप उनके कमर में गले में पहना दें या उनके तकीये की नीचे रख दें चाहें तो घर के चारो तरब भी छिड़क सकते हैं तमाम परिसानियों से मुस्किलो से बचे रहेंगे अगर गरहों की पिड़ाएं ज्यादा परिसान करें आपको लग रहा है कि तमाम गरह आपके बिपरी धारा में चल रहे हैं तब एक छोटा सा प्रियोग कीजिएगा वैसे ये प्रियोग किसी भी सनीबार या मंगलवार के दिन करें एक लाल रंका रुमा अब इसका पोटली बनाकर अपने घर के पुजास्थान पर रख दें हर तरह के दोसों से संकटों से आपकी मुक्ति मिलेगी आपको और रोज साम के समय जवाब दिया बाती करते हैं तो दीपक में एक चुटकी पीली सरसों डाल दीजिएगा तमाम तरह के तंत्र मंत्र नि अच्छा कबस देता है धनिवाद